एसेट accounts सारे क्लोज हो चुके हैं, लायबिलिटीज अकाउंट सारे क्लोज हो चुके हैं। कहानी अब शुरू होगी, RIALISATION का प्रोसेस तो अब शुरू होगा। अभी तो सिर्फ अकाउंटिंग पॉइंट ऑफ व्यू से बैलेंसेस ट्रांसफर हुआ, अभी कोई एसेट बिका थोड़ी ना है। अभी तो भाई साहब आपके पास पैसे आए ही नहीं जो आप यूज करोगे पेमेंट्स करने में। फर्नीचर बेचा, जर्नल एंट्री क्या होगी? फर्नीचर बेचा फिफ्टी थाउजेंड, जर्नल एंट्री क्या होगी? कैश और bank to furniture. Yes, normal scenario में, नॉर्मल सिनेरियो में क्या एंट्री होती? कैश और बैंक टू फर्नीचर, पैसे आए, एसेट गया। बट एसेट अकाउंट तो अब एग्जिस्ट ही नहीं करते। एसेट अकाउंट तो आप सारे क्लोज कर चुके हो। जब आपने एंट्री पास करी RIALISATION to furniture, furniture account ceases to exist. जब आपने बिल्डिंग ट्रांसफर करी RIALISATION टू बिल्डिंग, accounts में तो वो एग्जिस्ट ही नहीं करता। अब, अब जो भी होगा, जो भी होगा RIALISATION के थ्रू होगा, जो भी होगा RIALISATION के थ्रू होगा। अब अगर एसेट बेचेंगे, step one, step two done, step three RIALISATION of assets. अब अगर आप एसेट्स बेचेंगे तो एंट्री क्या पास होगी? कैश और बैंक टू RIALISATION. फर्नीचर बेचा, कैश और बैंक टू RIALISATION. बिल्डिंग बेची, कैश और बैंक टू RIALISATION. डेटर से पैसे आए, कैश और बैंक टू RIALISATION. कोई भी एसेट से कुछ भी रियलाइज हुआ, एक ही एंट्री है, कैश और बैंक टू RIALISATION. अब एसेट्स के साथ दो चीजें हो सकती हैं, या तो हम वो मार्केट में बेचेंगे या वो कोई पार्टनर टेक ओवर करेगा। या तो हम उसको मार्केट में बेचेंगे या वो कोई पार्टनर टेक ओवर करेगा। मार्केट में बेचा तो कैश और बैंक टू RIALISATION, किसी पार्टनर ने टेक ओवर करा तो उसकी कैपिटल बढ़ जाएगी या कम हो जाएगी? सोचो, आप पार्टनर हो, ठीक है ना, आपने कहा कि ये लैपटॉप मैं ले जाऊँगा, ये लैपटॉप अब हमने, हमने पार्टनरशिप बंद कर दी कि भैया बस अब हम नहीं करना चाहते साथ काम, business बंद। तो आपने कहा कि ये लैपटॉप मैं ले जाऊँगी पचास हजार की वैल्यू पे, वो इनसिग्निफिकेंट है अभी क्योंकि अभी मेरे को एंट्री पे फोकस करना है, बट मैं कह रहा हूँ चलो पचास हजार पे आपने कहा मैं लैपटॉप ले जाऊँगी, क्या है ये ट्रांजैक्शन? इससे आपकी कैपिटल बढ़ेगी या कम होगी?
श्योर? तो सोच के बोलते, इजी था ना, कैपिटल कम होगी, क्योंकि पता है क्या है, समझोगे तो एंट्री खुद क्रिएट कर पाओगे। मैं ये चाहता हूँ कि आप एंट्री खुद क्रिएट कर ले, ताकि <laughs> सर ये तो हम अपने आप कर लिया तो आगे भी कर पाएँगे, तो नया लोड नहीं आया फिर। इसका मतलब जो मेरे एग्जिस्टिंग कॉन्सेप्ट्स थे उसी से मैं एंट्री क्रिएट कर पाया, वो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होगा। इस ट्रांजैक्शन में कैपिटल बढ़ रही है कम हो रही है, तो कैपिटल डेबिट होगी या क्रेडिट होगी? डेबिट, करेक्ट। तो ये एक तरह से ड्रॉइंग्स इन काइंड है। क्या है ये? ड्रॉइंग्स इन काइंड। लेकिन एंट्री क्या होगी? मार्केट में बेचा था एसेट तो कैश और बैंक टू RIALISATION, पार्टनर ने टेक ओवर करा एसेट तो capital account debited to RIALISATION, asset taken over by a partner at the time of dissolution, तो capital account debited to RIALISATION। किस अमाउंट से ये एंट्री पास होगी? किस अमाउंट से ये एंट्री पास होगी? अग्रीड वैल्यू, जो भी हमने आपस में डिसाइड किया। अब बुक वैल्यू नहीं, अब बुक वैल्यू नहीं, ये एंट्री किस अमाउंट से पास होगी? अग्रीड वैल्यू, अग्रीड वैल्यू। ध्यान से देखना, when assets are sold in the market तो एंट्री क्या होगी? कैश और bank account debited to RIALISATION, cash और bank account debited to RIALISATION। किस अमाउंट पे ये एंट्री पास होगी? अग्रीड वैल्यू। कह रहा मतलब, कह रहा फर्नीचर था बुक्स में, बुक्स में फर्नीचर था पचास हजार। स्टेप वन क्या था? Step one, transferring the asset to the RIALISATION account, तो RIALISATION account debited to furniture था। क्या बोला मैंने? फर्नीचर बोला ना, RIALISATION टू फर्नीचर पचास हजार रुपए। ओके, अब, अब हमने बेचा उसे, बेच के मिले थर्टी फाइव थाउजेंड, बेच के मिले thirty five thousand. Journal entry cash और bank to RIALISATION thirty five thousand. अब ध्यान से देखना, बड़ा मजेदार पॉइंट। तो पंद्रह हजार का लॉस हुआ है, उसका क्या होगा? कुछ भी नहीं होगा, एंट्री में कुछ भी नहीं होगा। RIALISATION to asset fifty thousand, cash और bank to RIALISATION thirty five thousand. Debit कितने से हुआ? फिफ्टी थाउजेंड। क्रेडिट कितने से हुआ? Thirty five thousand. Fifteen thousand का लॉस था ना, वो RIALISATION अकाउंट ऑटोमेटिकली कैलकुलेट करेगा, वो यही तो कैलकुलेट करेगा, तभी तो RIALISATION is a nominal account. तो अगर इनमें डेबिट ज्यादा है तो मतलब आपका लॉस हुआ है। तो जो फिफ्टीन थाउजेंड का लॉस है ना, वो जब आप, आप RIALISATION अकाउंट क्लोज करेंगे, जब आप बैलेंस निकालेंगे, वो ये सारे प्रॉफिट्स और लॉसेस कंसिडर कर लेगा। तो आपको एक एक एंट्री करके नहीं करना कुछ भी, आपको एंट्री पास करनी है जितने का ट्रांजैक्शन अमाउंट है स्टेप थ्री के लिए। स्टेप वन ट्रांसफर करना है बुक वैल्यू पे, रियलाइज होंगे एसेट्स अग्रीड वैल्यू पे। अग्रीड वैल्यू मतलब ट्रांजैक्शन वैल्यू जितने का डिसाइड हुआ। अग्रीड वैल्यू मतलब ट्रांजैक्शन वैल्यू, कि जितने का एसेट बिका। कोई भी डाउट? लॉस और प्रॉफिट यहाँ पे अलग से नहीं आएगा। प्लीज एक एक वर्ड लिखना, मैं रिपीट कर देता हूँ दोबारा। अगर आपने ये रूल्स ध्यान से कर लिए, आपका 50% चैप्टर खत्म, 50% चैप्टर खत्म अगर आपने रूल्स ध्यान से कर लिए। और बहुत इजी है, बट रूल्स हैं, उनका खास क्या होता है, यहाँ तो पता है नहीं पता है, यहाँ तो पता है या नहीं पता है, क्रिएट नहीं हो सकते। So just be careful. Profit और loss on the realisation of assets will not be shown separately, will not be shown separately. Clear? समझ आया? Do I need to explain more? जो आपने 50,000 का फर्नीचर 35 का बेचा ना, तो ये ट्रांजैक्शन 35 की होगी। प्रॉफिट और लॉस का यहाँ पे कुछ भी नहीं करना। क्लियर? यहाँ गया ना, entry will be passed at transaction value. Asset अगर मार्केट में बेचे, अगर एसेट कोई पार्टनर टेक ओवर कर रहा है, बताओ बेटा journal entry. Very good. Partners capital account debited to, to realisation. Partners capital account debited to realisation. Partners capital account debited to realisation. तो ठीक है, सेम चीज, it this entry will also be at the agreed value. Agreed value मतलब ट्रांजैक्शन वैल्यू। कोई भी डाउट इस पॉइंट में? ठीक है जी। Step 3, realisation of assets. Assets को बेच दिया जा रहा है, या तो मार्केट में बेचा जाएगा या कोई पार्टनर टेक ओवर करेगा।